जय हिंद, नमस्ते दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम UGC NTA NET exam जो जून 2023 में होने वाला है तो उसका एग्ज़ाम का फॉर्म कैसे भरे जाता है ये आज हम इस वीडियो में जान लेंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को Like करो, शेयर करो, अपने सभी दोस्तों को ये शेयर करने के लिए मत भूलिए और यूट्यूब चैनल को भी आप सब्सक्राइब करो। यूजीसी नेट एग्ज़ाम और अदर एग्ज़ाम के बारे में आपको जानने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल में शामिल हो सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। चलो तो हम यूजीसी नेट एग्ज़ाम का फॉर्म कैसे भरे जाता है, एप्लीकेशन कैसे फिल करते हैं, इसके बारे में आज हम जान लेंगे। देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पे हमें फॉर्म भरने के लिए यूजीसी के ऑफिशियल होम पेज पे हमें जाना है, that is U G C net dot N T A dot N I C dot in, इस होम पेज पे हमें जाना है। और यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको कैंडिडेट एक्टिविटी में application for U G C NET June 2023 ऐसा आपको एक टैब मिलेगा। वहाँ पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। वहाँ पे उन्होंने बताया है कि यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप एक सेपरेट पेज ओपन कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे मैंने एक सेपरेट ओपन पेज कर दिया है। पेज ओपन होने के बाद ऐसे हमें तीन स्टेप्स फॉलो करने पड़ते हैं। पहले apply for online registration, second fill online application form and third है पे एग्जामिनेशन फ़ी। ओके, ये तीन स्टेप्स हमें फॉलो करना है और उसी हिसाब से हम वन बाय वन क्या कर सकते हैं, यूजीसी नेट एग्ज़ाम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ता है, न्यू रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। देखिए, जब जब यूजीसी नेट एग्ज़ाम कंडक्ट करती है उसी वक्त हमें क्या करना पड़ता है, नया रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ न्यू रजिस्ट्रेशन पे हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे उन्होंने इंस्ट्रक्शन बताया है, डाउनलोड इंफॉर्मेशन बुलेटिन बताया है। यहाँ पे हमने सब इसके पहले जो वीडियो हमने बताया था उसमें सब हम बताया हमने सब बताया है कि यूजीसी नेट एग्ज़ाम कितने सब्जेक्ट्स में होती है, क्वेश्चन पेपर का फॉर्मेट क्या होता है, एग्ज़ाम का मोड क्या होता है, एग्ज़ाम की फ़ीस क्या होती है, ये सब हमने बताया है। और के उसके बारे में एमसीक्यू किस प्रकार के आते हैं, निगेटिव मार्किंग है या नहीं, बुक्स कौन-कौन से रेफ़र करने पड़ते हैं, ये सब हमने जान लिया था। देखिए यहाँ पे हमें क्या-क्या करना है कि यहाँ से आप वन बाय वन ये सब इंस्ट्रक्शन आप रीड कर सकते हो। रीड करने के बाद यहाँ पे जो ब्लॉक है वहाँ पे आपको टिक करना है। टिक करने के बाद यहाँ पे आपको मैसेज आ जाएगा क्लिक here to proceed, यहाँ पे हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ हमें पर्सनल इन्फॉर्मेशन देना है, that is the candidate name, father name, mother name, date of birth, gender, identity type. यहाँ पे आप एक आइडेंटिटी टाइप दे सकते हो, जैसे कि आपको पैन कार्ड है, पासपोर्ट है, वोटर आईडी है, रेशन कार्ड है विथ फोटोग्राफ्स है, बैंक पासबुक विथ फोटोग्राफ है, ड्राइविंग लाइसेंस है, any other government identity with photograph. यहाँ पे आप आधार कार्ड क्या कर सकते हो, सिलेक्ट कर सकते हो। जिसके पास पैन कार्ड है वो पैन कार्ड सिलेक्ट करेगा, पैन कार्ड का नंबर डालेगा, कॉन्टैक्ट पर्सन है, आप कहाँ पे रहते हो, आपकी लोकेलिटी क्या है, कंट्री क्या है, state, district, pin code, mail ID, confirm mail ID, then mobile number, confirm mail mobile number और अल्टरनेट कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको देना है। जो आ, क्या बोलते हैं अल्टरनेट एड्रेस है या कॉन्टैक्ट डिटेल्स है और परमानेंट एड्रेस है, अगर सेम होता है तो आपको same as a permanent address पे हमें क्लिक करें करना पड़ेगा। उसके बाद हमें आ, क्या कर एग्ज़ाम फॉर्म का जो पासवर्ड है वहाँ पे हमें रीसेट करना पड़ता है। कंफर्म पासवर्ड रीसेट करेंगे। यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चन बताया है, क्योंकि अगर आपका पासवर्ड जब नहीं आपको ध्यान में आता है तो फॉरगेट पासवर्ड करने के बाद यहाँ पे आपको क्या होता है कि क्वेश्चन पूछा जाएगा और यहाँ पे आपने जो आंसर दे दिया है उसके हिसाब से आपको पासवर्ड रीसेट आप कर सकते हो। उसके बाद आपको उसका आंसर देना है। यहाँ पे जो सिक्योरिटी पिन बताया है जैसे कि two three R nine six G, ये हमें यहाँ पे एंटर करके फॉर्म सबमिट करना है। ये सब हम इंफॉर्मेशन फिलअप करेंगे और बाद में आ, हम क्या करेंगे, सबमिट करेंगे। जब हम बाकी इन्फॉर्मेशन भरते हैं तो उसके बाद आपको एक मैसेज आता है, please review the following information carefully, would you like to change any information then enter you may be say as a registration form button और प्रेस सबमिट और सेंड ओटीपी। ओके, then हमें क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा सा हम स्क्रॉल करेंगे। यहाँ पे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको क्लोज बटन जो दिखाई दे रहा है वहाँ पे हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें एग्री बटन पे क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन है, एक है अगर आपको एडिट करना है तो आप एडिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे क्लिक करो। अगर आपको लगता है कि बाकी इन्फॉर्मेशन ठीक है, स्पेलिंग मिस्टेक कोई नहीं है, तो आप एग्री बटन पे क्लिक करो यहाँ पे बॉक्स में और सबमिट एंड सेंड ओटीपी इस पर क्लिक करना है। देखिए क्लिक करने से पहले आपको ये information one by one tick करना है और ये जो बॉक्स दिए है उसमें आपको क्लिक करना है कि particular checklist to be verify, that is the my name, my date of birth, father name, mother name, gender, address, then mobile number और मेल आईडी। ये सब चीज़ें आपने जो एंटर किया है वो बराबर है, करेक्ट है। ये आप क्या करो, एक बार चेक कर लो, कंफर्म कर लो, बाद में इसमें चेक बॉक्स में टिक करो और नीचे आपको क्या करना है, स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे एग्री बटन पे क्लिक करो, send sorry submit and send OTP पे क्लिक करना है।
वहाँ पे हमने अब अगर क्लिक किया तो यहाँ पे एक मैसेज आता है कि do you wish to submit registration form and get OTP, तो यहाँ पे हमें यस बटन पे क्लिक करना है। देखो स्टूडेंट, यहाँ पे हमने सबमिट बटन पे क्लिक किया और सेंड ओटीपी पे क्लिक किया तो ऑटोमेटिक जनरेटेड एक ओटीपी मैसेज आपको मिलेगा। वहाँ पे आपको क्या करना है, ओटीपी यहाँ पे मेंशन करना है। अगर ओटीपी नहीं आता है तो यहाँ रिसेंड ओटीपी पे हमें क्लिक करना है। अगर ओटीपी आता है तो यहाँ पे एंटर करो और सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे क्लिक करो। देखो स्टूडेंट, हमने अभी क्या कर दिया था कि मोबाइल नंबर वेरीफाई कर दिया था। उसके बाद यहाँ पे एक्टिविटी में आपका तो पहले रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओके हो चुका है और यहाँ पे आपको जो नेम आपको दिखाई दे रहा है, नेम और एप्लीकेशन नंबर, आप क्या करो मेंशन करके रख दीजिए या इसका स्क्रीनशॉट आप निकाल सकते हो। देखिए यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर आपको 12 डिजिट मिलेगा, ये भी आप नोट करो क्योंकि आपको आगे वाला जो हॉल टिकट वगैरह डाउनलोड करने वाले हैं तो उसके लिए आपको एप्लीकेशन नंबर की ज़रूरत है, तो आप एप्लीकेशन नंबर नोट डाउन करके रखिए। ओके, ये तो सबसे पहले आ, बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है, आप ये चीज़ नोट डाउन करके रखिए क्योंकि कभी-कभी स्टूडेंट को ये नहीं पता चलता है कि आपका एप्लीकेशन नंबर कहाँ पे है। कभी-कभी एग्ज़ाम फॉर्म हम डाउनलोड करके नहीं रखते हैं तो इसकी वजह से हमें क्या करना पड़ेगा, तो ये एप्लीकेशन का स्क्रीनशॉट, एप्लीकेशन नंबर का हम स्क्रीनशॉट निकाल ले, ले रहे हैं। उसके बाद हमारी नेक्स्ट स्टेप से एप्लीकेशन फॉर्म, हमें एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना है। देखो स्टूडेंट, यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म पे हमने क्लिक करने के बाद आपको ये इंफॉर्मेशन फिलअप करना है। कौन कौन सी, यहाँ पे तो कॉन्टैक्ट डिटेल्स हमने फिल किया है, उसके बाद पर्सनल डिटेल्स हमें फिल करना है। ओके, पर्सनल डिटेल के बाद यहाँ पे हमें आधार डिटेल्स देना है, एग्जाम एंड सेंटर डिटेल्स देना है, क्वालिफिकेशन डिटेल्स देना है, एडिशनल डिटेल्स है, डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और फाइनल सबमिशन करना है। ये सब करने के बाद हम क्या कर सकते हैं, एप्लीकेशन फॉर्म स्टेप्स कंप्लीट कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, यहाँ पे पर्सनल डिटेल पे जाने के बाद आपका पूरा नेम, आपके फादर मदर का नेम, पूरा डेट ऑफ बर्थ, जेंडर आ जाएगा। उसके बाद नेशनलिटी आ जाएगा। देखिए यहाँ पे इंडियन है, आपकी कैटेगरी यहाँ पे मेंशन कर दिया है। अ, देखो यहाँ पे जो स्टूडेंट्स ओपन कैटेगरी के हैं उनको जनरल सेलेक्ट करना है, एस सी एस टी है तो उनको जो जो है वहाँ पे टिक करेंगे, जो एस बी सी वगैरह है तो ओ बी सी है तो वो यहाँ पे ओ बी सी सेलेक्ट कर सकते हैं। If you are a P W D candidates, do you have a benchmark disability, P W D यानी कि फिजिकली हैंडीकैप जो स्टूडेंट्स है वो यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर है तो यस करो, नो तो नो करो। अ, यह नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर यू डायबिटिक? यहाँ पे डायबिटीज़ के पेशेंट है तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यस है तो यस करो, नो है तो नो करो। Annual income of the parent और गार्डियन, आपका एनुअल इनकम आपको यहाँ पे क्या करना है, सिलेक्ट करना है। उसके बाद do you belong to the minority community, minority community आपको मालूम है कि मुस्लिम, जैन, क्रिश्चियन वगैरह जो कुछ कम्युनिटी है तो वो है तो यहाँ पे यस करो, अगर नहीं है तो यहाँ पे नो क्लिक कर दीजिए। ओके, उसके बाद नेक्स्ट है subject name in post graduation exam. Okay, आपको जिस एग्ज़ाम में देना है, देखिए यहाँ पे टोटल 83 सब्जेक्ट्स मेंशन कर दिया है। ओके, यहाँ से आपका कौन सा सब्जेक्ट है ये आप क्या कर सकते हो, सिलेक्ट कर सकते हो। देखिए यहाँ पे हमारा कॉमर्स है तो हम कॉमर्स सिलेक्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे जो सिक्योरिटी पिन बताया है ये हमें सिक्योरिटी पिन एंटर करना है और सेव और नेक्स्ट बटन पे हमें क्लिक करना है। देखो स्टूडेंट, जब हम personal information one by one fill up करते हैं और सबमिट करते हैं तो यहाँ पे वो उनका मैसेज आता है कि are you want to submit this information, तो यहाँ पे यस कर दीजिए। उसके बाद हमें आधार डिटेल्स देना है। ओके, यहाँ आधार विवरण बताया है। देखो स्टूडेंट, यहाँ पे कुछ बच्चे क्या करते हैं, आधार का डिटेल्स देते नहीं है, तो उन्हें हॉल टिकट के जब हॉल टिकट एडमिट कार्ड आता है तो उसके बाद जब हम सेंटर में जाते हैं तो वहाँ से अलग से एक फॉर्म भरना पड़ता है। अगर यहाँ पे आपने आधार डिटेल्स दे दिया तो आपको कोई दिक्कत नहीं आती। तो यहाँ पे आप सिलेक्ट आधार पे जाइए, यहाँ पे आप यस का कॉलम सिलेक्ट कर दीजिए और आधार नंबर यहाँ पे मेंशन करो कर दीजिए। उसके बाद एक ऐसा मैसेज आता है, are you sure want to submit, then वहाँ पे ओके बटन पे क्लिक करो। ओके, आधार नंबर पे आने के बाद यहाँ पे हमने तो यस सिलेक्ट कर दिया, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन आता है आपका name as per Aadhaar card वगैरह आ जाता है, डेट ऑफ बर्थ आता है, बाकी डिटेल्स भी आता है। उसके नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिए जाते हैं। नंबर वन, पहला ऑप्शन है कि I voluntarily agree to share my Aadhaar number and I am aware that it will be use for establish my identity of UGC NET exam 2023 cycle examination by matching my personal identification details available on Aadhaar records of UIDAI। Okay, तो यहाँ पे हमें क्लिक करना है। अगर आप आधार कार्ड की जानकारी नहीं देना चाहते तो यहाँ पे आपको ये सेकंड नंबर ऑप्शन क्लिक करना है। वहाँ पे उन्होंने बताया है कि my information on Aadhaar is not the same as enter in the application form. Sorry, यहाँ पे दो नंबर का ऑप्शन उन्होंने बताया है कि अगर आधार कार्ड की डिटेल और आपने एप्लीकेशन की डिटेल्स ये दोनों मिसमैच है तो यहाँ पे आपको ये सेकंड नंबर ऑप्शन सेलेक्ट करना है। और आपको अगर आधार की डिटेल्स नहीं देना है, यहाँ पे उन्होंने ऑप्शन दे दिया है I am not able sorry I am not willing to share my Aadhaar number, मैं आपका आधार नंबर साझा नहीं करने की तैयारी में हूँ, तो यहाँ पे आपको तीन नंबर का ऑप्शन देना है। अगर आपने ये एक नंबर का ऑप्शन सिलेक्ट कर दिया तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे आधार नंबर आपको मेंशन करने के लिए बोला जाता है। तो आप आधार नंबर क्या करो, एंटर करो और वहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करो।
मैंने एक नंबर के जो टैब है वहाँ पे मैं आ, मेरा आधार नंबर देने के लिए मैं रेडी हूँ, तो यहाँ पे मुझे आधार नंबर मेंशन करना है। यहाँ पे जो डिक्लेरेशन है वहाँ पे हमें चेक बॉक्स में क्लिक करना है। यहाँ पे जो सिक्योरिटी पिन बताया है वो सिक्योरिटी पिन हमें एंटर करना है और सबमिट एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। आधार डिटेल्स देने के बाद हमें apply for exam and centre details हमें फिल करना है। देखिए यहाँ पे अप्लाई फॉर, यहाँ पे दो ऑप्शन आते हैं, assistant professor and JRF and assistant professor. तो यहाँ पे आपको जो चाहिए वो आप क्या कर सकते हो, सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको जेआरएफ के लिए अप्लाई नहीं करना है तो यहाँ पे आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अप्लाई करो। सब्जेक्ट ऑप्शन फॉर नेट, आप नेट के लिए कौन सा सब्जेक्ट चूज़ कर रहे हो, ये 83 सब्जेक्ट का लिस्ट है। आपको जो चाहिए यहाँ से आप सब्जेक्ट क्या कर सकते हो, सिलेक्ट कर सकते हो। देखिए यहाँ पे मेरा कॉमर्स सब्जेक्ट है तो यहाँ पे मैं कॉमर्स सब्जेक्ट क्या कर रहा हूँ, सिलेक्ट कर रहा हूँ। कॉमर्स सब्जेक्ट सिलेक्ट करने के बाद क्वेश्चन पेपर मीडियम यहाँ पे बताया है, तो इंग्लिश और हिंदी, इसमें से आप इंग्लिश क्वेश्चन पेपर सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे चूज एग्जाम सेंटर बताया है, यहाँ पे स्टेट्स भी है, स्टेट्स और वहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर है। देखिए महाराष्ट्र में नगर, अकोला, अमरावती, औरंगाबाद यानी कि महाराष्ट्र में है, उसको जो हम संभाजी नगर बोलते हैं। Then Beed, Bhandara, Buldhana, Chandrapur, then Dhule, Gondia, Jalgaon, Kolhapur, Latur, Mumbai, Navi Mumbai, Nagpur, Nanded, Nandurbar, Nashik, Osmanabad, Palghar, Parbhani, Pune, Raigad, Ratnagiri, Sangli, Satara, Sindhudurg, Solapur, Thane, then Wardha, Yavatmal. इसमें से आप कौन से भी एक सिलेक्ट कर सकते हो। देखिए यहाँ पे आ, मैंने सिलेक्ट कर दिया कि महाराष्ट्र में नासिक है। Second exam centre, third exam centre, fourth exam centre आपको सिलेक्ट करना है। फादर का ऑक्यूपेशन आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, जो है वहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो। अदर है तो अदर करो। फादर का क्वालिफिकेशन यहाँ पे उन्होंने बताया है कि वो इलिटरेट है या ग्रेजुएट है, पोस्ट ग्रेजुएट है, डॉक्टरेट है, अदर है, यहाँ पे आपको मेंशन करना है। देन मदर का भी क्वालिफिकेशन उन्होंने बताया है कि मदर का सॉरी ऑक्यूपेशन क्या है, तो ऑक्यूपेशन पे आप यहाँ पे डाल सकते हैं कि हाउस वाइफ है तो हाउस वाइफ का इंक्लूडिंग हाउस वाइफ यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। मदर का क्वालिफिकेशन उन्होंने बता दे दिया है कि क्वालिफिकेशन क्या है, यहाँ पे हमें मेंशन करना है। और उसके बाद एंटर सिक्योरिटी पिन मेंशन करके सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। हमने सबमिट हमने सबमिट बटन पे क्लिक किया तो उसके बाद आपको क्वालिफिकेशन डिटेल्स का मैसेज आ जाता है। वहाँ पे हमने सबमिट तो कर दिया, यहाँ पे एजुकेशन डिटेल्स है, पासिंग स्टेटस है। देखो जो स्टूडेंट पीजी कर रहे हैं तो उनको क्या करना है, अपीयर करना है। अपीयर करने के बाद वो क्या बोलेंगे, ईयर ऑफ पासिंग और अपीयरिंग। अगर आपका अपीयरिंग है तो यहाँ पे आप 2030 ही कर सकते हो। अगर नहीं है, अगर आप पास हो तो यहाँ पास में क्लिक करो। पास में क्लिक करने के बाद यहाँ पे वो क्या बोलते हैं कि ईयर ऑफ पासिंग, ओके, आपका ईयर कौन सा है वो ईयर आपको क्या करना है, ड्रॉप डाउन में सिलेक्ट करना है। अगर आप 2015-16 में पास आउट हो तो यहाँ पे आप सिलेक्ट कर दो। आपका कोर्स कौन सा था वो कोर्स आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है। देखिए मास्टर ऑफ कॉमर्स है तो मास्टर ऑफ कॉमर्स करो, एम बी ए है, एम ए है, एम एस सी है तो वैसे सब्जेक्ट आप सिलेक्ट कर सकते हो। वेदर इन फाइनल ईयर और फाइनल ईयर रिजल्ट अवेटेड तो नॉट एप्लीकेबल है, क्योंकि रिजल्ट तो आपको आ चुका है तो यहाँ पे आपको नॉट एप्लीकेबल करना है। अगर जो स्टूडेंट अपीयर होते हैं तो उनके लिए यस आ जाएगा। Okay, qualifying examination form, okay, India और आउटसाइड इंडिया, आपने एग्जामिनेशन कहाँ से दे दिया है तो ये आपको सिलेक्ट करना है। क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन स्टेट्स, ऑब्वियसली हम महाराष्ट्र के हैं तो महाराष्ट्र हमें क्या करना पड़ेगा, सिलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे बोर्ड और यूनिवर्सिटी बता दे दिया है तो यहाँ पे हमें ए बी सी के ज़रिए, यहाँ पे अगर आपने SPPU से कर दिया है तो यहाँ पे आप SPPU information क्या कर सकते हो, सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे उन्होंने बहुत सारे यूनिवर्सिटी के नाम बताया है, लेकिन आपका जो नाम है यूनिवर्सिटी का, यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, सिलेक्ट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी, गणेश खिंड पुणे, ये स्टेट यूनिवर्सिटी है, यहाँ पे हमें क्लिक करना है। रिजल्ट का मोड है, परसेंटेज है और सी जी पी ए है। जिसके सी जी पी ए है वो सी जी पी ए सिलेक्ट करो, जिसके परसेंटेज है वो परसेंटेज सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आपको टोटल मार्क्स मेंशन करना है, ऑब्टेन मार्क्स मेंशन करना है और परसेंटेज ऑफ मार्क्स आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको जो लास्ट का सिक्योरिटी कोड है और सिक्योरिटी पिन है ये आपको मेंशन करके सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। ओके, यहाँ पे हमने क्वालिफिकेशन का डिटेल्स फिल किया है। उसके बाद एडिशनल डिटेल्स है, जैसे कि whether admitted in M Phil, अगर यस है तो यस करो, नो है तो नो करो। पीएचडी का डिटेल्स बताए, whether admitted in PhD, yes है तो यस करो, नो है तो नो करो। Research oblique ex service man details है, स्पेशलाइजेशन if any, यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, मेंशन कर सकते हो, अदरवाइज आप नॉट एप्लीकेबल करो। Whether you possess research experience in the subject in PG degree, yes है तो यस करो, नो है तो नो करो। Then whether you are an ex serviceman, यहाँ पे यस है तो यस करो, नो है तो नो करो। देन सिक्योरिटी कोड यहाँ पे मेंशन करना है, सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको क्या करना है, दो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है, वो है आपका फोटोग्राफ और दूसरा है आपका सिग्नेचर। ये दो बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है, यहाँ पे आपको ये सिलेक्ट करके अपलोड करना है। अ, देख लीजिए यहाँ पे आपका फ़ोटो 200 के बी के अंदर होना चाहिए और सिग्नेचर आपका 30 के बी के अंदर होना चाहिए। ओके।
देखो स्टूडेंट, यहाँ पे हमने डॉक्यूमेंट्स तो अपलोड कर दिया। यहाँ पे अभी लास्ट स्टेप्स है वो है फाइनल सबमिशन। यहाँ पे फाइनल सबमिशन के लिए यानी कि पेमेंट सबमिशन के लिए हमें यहाँ फाइनल सबमिट पे क्लिक करना है। यहाँ पे फाइनल सबमिट के बाद आपको एक टैब दिया जाएगा कि close final submit button. If you would like to be change any information please use the link provided on the left menu bar और if please review the following information before final submit. आपको क्या करना है कि जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिया है वो एक बार चेक करना है। अगर उसमें आ, कुछ गलती नहीं है, फॉर्म बराबर है, तो उसको क्या करो, सेव एंड नेक्स्ट कर लो। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा नीचे चेक बॉक्स में आपको मिलेगा कि आपका नेम, आपका father name, mother name, date of birth, gender, category, person disability, examination cities, examination cities, education details, applied for, subject applied, contact details, इतना सब इन्फॉर्मेशन दिया है। यहाँ पे चेक बॉक्स पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे एक टैब मिलेगा, वहाँ पे है कि I agree and then last your final submission for application, इस पे आपको क्लिक करना है। बाद एक मैसेज आता है कि confirm, are you sure want to submit your application form, then यहाँ पे यस पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे क्या मिलेगा, उसके बाद लास्ट में आपको एक क्या मिलेगा, रजिस्ट्रेशन फॉर्म कंप्लीट है, एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट है और फ़ी पेमेंट इनकम्प्लीट है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, your email ID not to be verified, इन्होंने ये बताया है। यहाँ पे देख लीजिए कि मोबाइल नंबर वेरीफाइड है, ईमेल आईडी वेरीफाई नहीं है। तो इस पर क्लिक करके हमें क्या करना पड़ेगा, ओटीपी के ज़रिए उसके वेरीफाई करना है। यहाँ पे मैं वेरीफाई करता हूँ। देखो स्टूडेंट, यहाँ पे मैंने मेल आईडी भी वेरीफाई किया है और लास्ट में हमें पे एग्जामिनेशन फ़ी रुपीज़ सिक्स हंड्रेड। वहाँ पे आपको मालूम है कि ओपन के लिए ग्यारह सौ पचास है, then OBC के लिए छः सौ रुपये है। यहाँ पे छः सौ पचास था, लेकिन यहाँ अभी यहाँ तो छः सौ रुपये दिखाई दे रहा है और तीन सौ पच्चीस रुपये एस सी और एस टी कैंडिडेट को है। यहाँ पे मैं पे एग्जामिनेशन फ़ी पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे आपको पेमेंट के लिए दोनों ही ऑप्शन, एक ही ऑप्शन है, वो है सिलेक्ट पेमेंट, ऑनलाइन पेमेंट। यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट पे क्लिक करना है और प्रोसीड फॉर पेमेंट पे आपको क्लिक करना है। देखिए स्टूडेंट, यहाँ पे आपको पेमेंट के लिए मोड आ जाएगा। आपको इस चार में से कौन सा ही एक मोड सिलेक्ट करना है और प्रोसीड फॉर पेमेंट पे क्लिक करना है। देखो पेमेंट होने के बाद आपको करंट स्टेटस दिखाई देगा, registration form completed, application form completed, fee payment completed, then download confirmation page. यहाँ पे ये पेज डाउनलोड कर लीजिए।
देखिए देखिए स्टूडेंट, इस प्रकार हमने यूजीसी ने NTA NET exam 2023 June 2023 का फॉर्म कैसे भरते हैं ये हमने इस वीडियो के ज़रिए देखा था। लास्ट के जो कंफर्मेशन पेज आपने डाउनलोड किया है वो क्या कर लीजिए, अपने मोबाइल पे सेव कर लीजिए। अगर फ्यूचर में आपको हॉल टिकट निकालना है या एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है तो उसी वक्त आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म लगने वाला है। ओके, तो स्टूडेंट आपको ये UGC NTA NET exam के लिए ऑल द बेस्ट. अगर आपके मन में एग्ज़ाम फॉर्म के ज़रिए या एडमिट कार्ड के ज़रिए कुछ दिक्कत आती है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो, वहाँ पे आप हमें मैसेज कर सकते हो, या ज़्यादा जानकारी के लिए टेलीग्राम चैनल में भी शामिल होइए, वहाँ पे हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वहाँ पे हम टेलीग्राम चैनल में अप टू डेट इन्फॉर्मेशन भेज देंगे। इसी इन्फॉर्मेशन के साथ आज के इस वीडियो में यहीं पर रुकेंगे, आगे मिलेंगे, तब तक के लिए आपको एग्ज़ाम के लिए all the best, take care, जय हिंद, धन्यवाद।